आत्मज्ञान ही सबसे बड़ी संपदा है। इस प्रकार जो मनुष्य आत्मज्ञान प्राप्त करके आध्यात्मिक जीवन में प्रवेश करते हैं, वे केवल स्वयं ही सुखी और सफल मनोरथ नहीं होते, वरन वे संसार में एक ऐसी धारा प्रवाहित करते हैं जो अधिक मनुष्यों के लिए कल्याणकारी सिद्ध होती है। हमारे जीवन में सबसे सुखद और मूल्यवान वही क्षण है जब हम भौतिक जगत की माया जाल से अपने आप को तटस्थ करके आत्मानुभूति में पूर्ण रूप से स्थित हो जाते हैं। इन क्षणों को प्राप्त करने का सौभाग्य तभी प्राप्त होता है जब हम दिव्य सौंदर्य के सम्मुख होते हैं, अन्यथा नहीं। भौतिक जगत की संपत्ति इनको नहीं खरीदी जा सकती और न ही संसार की ऊंची से उच्च नीची अवस्था, अधिकार अथवा शक्ति ही उनको प्राप्त कराने में समर्थ है, क्योंकि ये वही क्षण है जब आत्मा शिशु सुलभ सरलता से अपने प्रियतम भगवान की अनुपम सुंदरता का पूजन करती है। मनुष्य का सुंदरतम अर्थात सर्वोत्तम सुखमय क्षण ही उसका सबसे अधिक मूल्यवान समय होता है। मानव अनुभूति की पराकाष्ठा अपने भाइयों पर शासन करने की अथवा संसार की किसी भी इच्छित मूल्यवान निधि को खरीदने की शक्ति में नहीं है। वास्तविक संपत्ति तो आत्मा की अनुभूति से प्राप्त होती है। सुख की व्यवहारिक मुद्रा अर्थात चलतु सिक्का प्रेम है। सबसे अधिक धनी वही है जो सबसे अधिक देता है। ऐसा देना सांसारिक धन के रूप में कदापि नहीं हो सकता। रुपया आना पाई केवल प्रतीक मात्र है, इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं। कभी तो ये उन बेड़ियों की प्रतीक बन जाते हैं जो हमें संसार में बांधती है, और कभी उस प्रेम के जो हमें जड़वाद से मुक्त होते हैं। किंतु जीवन के सच्चे संपन्न अर्थात सुखद क्षणों में तो अधिकतर इनका प्रवेश ही नहीं होता है। जिस संसार में हम चलते फिरते और बसते हैं, उसको यथार्थ रूप में समझने की चेष्टा अवश्य करनी चाहिए। साधारण मनुष्य की दृष्टि केवल सड़ने, गलने और नष्ट होने वाली वस्तुओं पर निर्णय दे सकती है, परंतु इस ऊपरी स्थूलता के पीछे बहुमूल्य आध्यात्मिक वस्तुओं का एक अनादि सागर है। अलौकिक संपत्ति की एक बाढ़ है जिसके संबंध में हम प्रायः अनभिज्ञ हैं। तथापि यह आध्यात्मिक संपत्ति सबके लिए समान रूप से प्राप्य है।
इसके लिए धनी दरिद्र की अपेक्षा नहीं, इस संपत्ति पर हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और वास्तव में इसी की प्राप्ति के लिए तो हमारा इस संसार में जन्म हुआ है। यदि हम इस आध्यात्मिक संपत्ति के जो अलौकिक सुंदरता की खान है, अनुसंधान में तत्पर नहीं होते तो हमारा जीवन नीरस और निरर्थक बन जाता है। संसार में आत्मकल्याण के सभी इच्छुक होते हैं, पर वास्तविक आत्मकल्याण तभी संभव है जब मनुष्य आत्मज्ञान के लिए प्रयत्नशील हो। बिना आत्मज्ञान के जो आत्मकल्याण चाहते हैं, वे बिना नींव मकान खड़ा करने की चेष्टा करते हैं। ऐसे लोग प्रायः विपरीत मार्गों को अंगीकार करके आत्मकल्याण की बजाय आत्मिक पतन की ओर अग्रसर होने लगते हैं। इसीलिए संसार में उच्च स्थिति की अभिलाषा रखने वाले को अवश्य ही आत्मा को जानने और उसी के आदेश पालन का सत्य संकल्प करना चाहिए। हरिओम।